Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये एंकल लेंथ सॉक्स। ये देखिए अंगूठे वाली है ये, और बहुत ज़्यादा हाइट मैंने इसको नहीं दी है, थोड़ा कम हाइट वाली मैंने ये बनाई है। देखिए पूरी उल्टी उल्टी मैंने ये बनाई है। आप चाहें तो इसको पूरा सीधा सीधा भी बना सकते हैं, जैसे आपकी चॉइस हो। इसमें कोई भी फंदा मैंने सीधा नहीं बनाया है, पूरा उल्टा उल्टा बनाया है। अगर आप इसको सीधा सीधा बनाएंगे तो आपको कोई भी फंदा उल्टा बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको पूरा सीधा सीधा भी बना सकते हैं। यहाँ मैंने इसमें जालियाँ बनाई हैं, पाँच नंबर के लिए है ये। दस नंबर की सिलाई से मैं इसको बना रही हूँ और पचास फंदों से मैंने इसको शुरू किया है। अगर आप इसको चार नंबर के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें से दो फंदे कम कर सकते हैं। छः फन छः नंबर के लिए बना रहे हैं तो आप दो फंदे एक्स्ट्रा कर सकते हैं। आप दो दो फंदे हर नंबर के लिए आप इसमें कम या ज़्यादा करेंगे और इसी तरह से एक या दो जाली आप इसमें कम या ज़्यादा करेंगे तो ये आप किसी भी नंबर के लिए बना सकते हैं।
Knitting tutor चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए मैंने यहाँ फंदे डाल के रखे हैं, पचास फंदे मैंने इसमें लिए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस। पचास फंदे ये मैंने लिए हैं। अब हम इसका बनाएंगे बॉर्डर। ये वाला हिस्सा हमें इसका बनाना है, तो ये हम उल्टा उल्टा बनाएंगे क्योंकि हमने इसमें कोई भी फंदा सीधा नहीं लेना है। तो हमें सिर्फ इसको उल्टा उल्टा बनाना है और दोनों साइड से हम इसको उल्टा उल्टा बनाएंगे। ये हमारी पहली सिलाई है, पहली सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये सिलाई हमने पहली सिलाई कंप्लीट कर ली। अब हम दूसरी सिलाई पर आ गए। दूसरी सिलाई हमें उल्टी उल्टी बुननी है। ये बॉर्डर आप कितनी भी सिलाई का कर सकते हैं। आप इसमें सात सिलाई, आठ सिलाई, नौ सिलाई, दस सिलाई, जितनी भी सिलाई का आप ये बॉर्डर करना चाहें, जितना चौड़ा आप ये बॉर्डर करना चाहते हैं आप उतनी सिलाइयाँ इसमें बुन लें। मैंने ये नौ सिलाई का बॉर्डर बुना है, तो इस तरह से मैं दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए इसकी नौ सिलाई कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए, ये मैंने यहाँ तक पांच लाइन पूरी होने तक बुन ली है। एक, दो, तीन, चार, पाँच। इधर अभी हमारी चार लाइन ही है। इधर से मैंने सीधा रखा है और जब हम दूसरा कलर, जब हम उल्टा उल्टा बुन रहे हैं और हम दूसरा कलर लगाते हैं तो हम उल्टी साइड से लगाते हैं। तो हमें यहाँ दूसरा कलर लगा लेंगे। नौ सिलाई का मैंने ये बॉर्डर कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसको बुनना शुरू करेंगे। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बुन लिए, एक बिना बुना लिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर एक बिना बुना लिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच फंदे बुने, फिर एक बिना बुना लिया। एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर बिना बुना ले लिया एक फंदा। अब हो गए हमारे ये चार फंदे। चार बार हमने इसको बिना बुना ले लिया। बीच में हमारे चार फंदे आएंगे। ये हमारी ये वाली जगह है, यानी दो फंदे हमारे बीच में चलेंगे और एक फंदा इधर एक फंदा इधर रह जाएगा। एक, दो, तीन, चार जगह मैंने ये ले लिया है। पचास फंदे हैं मेरे ये। अगर हम इसे चार नंबर के लिए बना रहे हैं और पचास से कम फंदे यानी कि अड़तालीस फंदे हैं तो यहाँ पर तीन फंदे ले लेंगे हम, ये एक फंदा कम कर देंगे। लेकिन यहाँ हर जगह हमें पाँच पाँच फंदे ही लेने हैं। यहाँ बीच में कम से कम चार फंदे होने चाहिए, चार से ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम से कम चार यहाँ होंगे। उसी हिसाब से आप इन फंदों को एडजस्ट करेंगे। यहाँ बिना बुना ले लेंगे क्योंकि जाली बनाने के लिए बीच में चार फंदे ज़रूरी हैं, इसलिए हम बीच में चार फंदे लेंगे। और जो कम ज़्यादा फंदे हम नंबर के हिसाब से करेंगे वो हम यहाँ पर करेंगे। कितने फंदे कम, यहाँ भी एक चार से ज़्यादा कर सकते हैं आप, छः कर सकते हैं, आठ कर सकते हैं, और यहाँ भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन बीच में हमें हर जगह यहाँ पांच फंदे ही रखने हैं। ये पांच फंदे बुन के एक फंदा बिना बुना ले लिया, फिर से पांच फंदे बुनेंगे, एक फंदा बिना बुना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे बिना बुने ले लिए, पांच फंदे बुन के एक फंदा बिना बुना लिया। उसके बाद हमें ये चार फंदे बुन लेने हैं। देखिए ये हो गई पहली सिलाई बॉर्डर के बाद की। अब हम इसमें जाली बनाना शुरू करेंगे। जाली बनाएंगे हम सीधी सिलाई में, चार फंदे बुनेंगे, ये वाले उल्टे, चार फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे लेंगे, ये वाला फंदा बिना बुना ले लेंगे, फिर धागा आगे लेंगे और पांच फंदे उल्टे बुन लेंगे।
फिर धागा पीछे लेंगे, ये वाला फंदा बिना बुना लेंगे, धागा आगे लेंगे, पांच फंदे उल्टे बुन लेंगे। सीधी सिलाई में हर बार हमें ये बिना बुना फंदा इसी तरह से लेना है, धागा पीछे लेना है, बिना बुना फंदा लेना है, फिर धागा आगे लेंगे और ये उल्टे फंदे बुन लेंगे। धागा पीछे लेंगे, बिना बुना फंदा लेंगे, धागा आगे लेंगे और ये जो हमारे चार फंदे हैं इसमें से एक फंदा बुनेंगे, क्योंकि हमें बीच में दो फंदे रखने हैं, तो बीच के दो फंदे हम अभी नहीं बुन रहे हैं, एक फंदा बुनेंगे। अब हम यहाँ बनाएंगे जाली, तो जाली देखिए कैसे बनाएंगे हम। यहाँ पर हमारा ये वाला फंदा लेंगे हम और यहाँ से सिलाई के ऊपर से लेंगे और दो फंदे बुन लेंगे। बस इसमें इस तरह से लपेटना है हमें, ये ऐसे यहाँ से एक बार और ये फंदा उल्टा बुन देंगे। यहाँ हमारी ये देखिए दोनों जगह जाली बन गई और एक एक फंदा बढ़ गया। धागा पीछे लेंगे, बिना बुना फंदा लिया, पांच फंदे बुने, फिर धागा पीछे लिया। इस तरह से हम ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। दो सिलाई अब ये हो जाएंगी हमारी बॉर्डर के बाद। अब तीसरी सिलाई हम पहली सिलाई की तरह करेंगे। ये देखिए यहाँ आ गए तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई हमें पहली सिलाई के जैसे करनी है, चार फंदे बुनने हैं। ये बिना बुना फंदा जो है वो बिना बुना रखेंगे अभी भी। फिर ये पांच फंदे बुनेंगे, एक फंदा जो बिना बुना है उसको बिना बुना ले लेंगे, जो पांच फंदे हम बुन रहे हैं उनको बुन लेंगे। और जो बीच के फंदे हैं जाली वाले, पिछली बार हमने बीच में चार फंदे बुने थे, अब के हमारे ये छह फंदे हो जाएंगे। इनको हमें कुछ नहीं करना है, बस ऐसे ही ये जाली वाले फंदे को भी और जो बीच के फंदे हैं उनको भी ये सब ऐसे ही बुन लेने हैं, छः के छः फंदे। इसी तरह से हम ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए उल्टी सिलाई हमने पहली सिलाई के जैसे की, अब ये सीधी साइड से ये हम तीसरी सिलाई जो हमने दूसरी सिलाई की थी उसकी तरह हम इसको बुन रहे हैं।
ये पांच फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे लेंगे, ये फंदा बिना बुना लेंगे, धागा आगे लेंगे, ये उल्टा फंदा बुनेंगे। तो अब ये हमारी आ गई बीच की जगह जहाँ हमने जाली बनाई थी। पहले हमने एक फंदा बुन के जाली बनाई थी और फिर दो फंदे बुने थे जाली बना के। देखिए अब हमें दो फंदे बुनने हैं। जो हमारा ये जाली का फंदा है इसको भी बुनना है, यानी कि ये दो फंदे हो गए। सिलाई के ऊपर से धागा लेंगे, दो फंदे जो बीच के हैं ये दो ही रहेंगे और ये वाले फंदे हर बार एक इधर के और इधर के, इसमें से एक फंदा इंक्रीज होता जाएगा। पहले एक बुना था, अब के दो बुने, अगली बार हम इनको तीन बुनेंगे। देखिए लेकिन बीच के हमारे दो ही फंदे रहेंगे। फिर सिलाई के ऊपर से लेंगे और हम ये सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। देखिए ये हमारी चार सिलाई कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम पांचवी सिलाई पर आएंगे। पांचवी सिलाई हमें ये वाले कलर से बुननी है। अब हमें कोई भी फंदा बिना बुना नहीं लेना है, सारे फंदे बुनने हैं। देखिए ये बुन लिया और जो ये है इसको भी हम बुन लेंगे। जो जाली के फंदे हैं वो भी बुनेंगे। इस तरह से हम ये पूरी सिलाई बुनते हुए इसको कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमें ये उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनने के बाद सीधी सिलाई, सीधी साइड से भी हम ये वाली सिलाई पूरी उल्टी बुनेंगे। कोई भी फंदा हमें इसमें बिना बुना नहीं लेना है यहाँ से बुनते हुए, लेकिन जाली हमें इस इस सिलाई में भी बनानी है। ये देखिए ये वाला फंदा हमारा जाली का है, इसको हम बुन लेंगे। कई बार मेरे पास कमेंट्स आते हैं कि हमारी जाली सही जगह पे नहीं आ रही है, इधर उधर हो जा रही है। तो हम क्या करते हैं, ये देख रहा है हमें कि ये जाली का फंदा है तो हम इस फंदे के ऊपर जाली बना देते हैं। इस फंदे के ऊपर हमें जाली नहीं बनानी है, इस फंदे को हमें बुन लेना है। इसको भी बुनेंगे हम और इसको भी बुनेंगे। इसको जाली बनाते टाइम बुनेंगे, जो हम सीधी तरफ से बना रहे होते हैं वो हमें अलग तरीके से बनानी होती है, इसमें हम उल्टा उल्टा बना रहे हैं। तो देखिए ये जाली का फंदा हमें बुनना है, उसके बाद जाली बनानी है। ये धागा हम ऊपर लेंगे, ये हमारी जाली बन गई। जो बीच के दो फंदे हैं वो बुन लेंगे और उसके इधर भी जाली बनाएंगे इस फंदे से पहले, यानी यहाँ ये वाले जाली के फंदे के बाद और यहाँ जाली के फंदे से पहले, इन दो फंदों के एक इधर और इधर ये आनी चाहिए जाली। बस इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो बीच के दो फंदे हैं उसके इधर उधर जाली आनी चाहिए।
ये ये छः सिलाई हैं, यही छः सिलाई हमें बार बार रिपीट करते जाना है। बीच की बीच में हमें हर बार फंदा बढ़ाना है, यानी कि उल्टी सिलाई में पूरा उल्टा बुनना है और सीधी सिलाई में हमें यहाँ जाली बनानी है, चाहे किसी भी कलर से आप बना रहे हो। तो यही छः सिलाई हमने बार बार रिपीट करते जाना है। सात बार हमें इसको रिपीट करना है, यानी हमें दस जाली बनानी है। दस इधर से, दस जाली हमारी इधर बन जाएंगी और दस जाली हमारी इधर बन जाएंगी, बीस जाली होंगी। दस नहीं कि पूरी हमारी बीस जाली बनानी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस जाली हमारी ये बनेगी। बीस इधर बीस इधर, यानी कि चालीस फंदे हमारे इसमें बढ़ जाएंगे और पचास फंदे पहले से हैं तो ये हमारे नब्बे फंदे हो जाएंगे टोटल। एंड तक जब नब्बे फंदे हो जाएं तब आप इसकी जाली बनाना बंद करेंगे और फिर हम इसकी अंगूठे की शेप बनाएंगे। यहाँ से हम फिर वही शुरू करेंगे जो कि हमने पहली सिलाई से शुरू किया था। चार फंदे बुनेंगे, एक फंदा बिना बुना लेंगे, फिर पांच फंदे बुनेंगे। ये वाला फंदा देखिए अलग दिखेगा, अलग कलर का है ये, तो इसको हम बिना बुना ले लेंगे। पांच फंदे बुनेंगे, फिर ये बिना बुना लेंगे, फिर पांच फंदे बुनेंगे और ये फंदा बिना बुना लेंगे। अभी हमने देखिए यहाँ हमने ये वाली लाइन शुरू की थी तो हमारे बीच में चार फंदे आए थे, लेकिन अब हमारे आएंगे ये चार पाँच छ सात आठ नौ दस, ये दस फंदे हो गए, यानी कि हमारी ये छः सिलाई में छः फंदे हमारे ये बढ़ चुके हैं। तो इसी तरह से हम सीधी सिलाई पर आएंगे तो यही हमें पहले चार फंदे बुनना है, फिर जाली बनानी है, दो फंदे बीच के हैं और चार फंदे हमारे ये एंड में बुने जाएंगे। तो इसी तरह से हम इनको बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। ये हमें सात लाइन बनानी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये हम बाद में बनाएंगे, पहले हमें सात लाइन ये बनानी है। तो हम पहले ये सात लाइन बना लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये हमने बना लिया है इस तरीके से। यहाँ से हमें एक दो तीन चार पाँच छः सात लाइन बना ली है। अब ये लास्ट की हमारी सिलाई चल रही है, इसमें यहाँ ये जाली है, लेकिन यहाँ मेरी ये बीस जाली कंप्लीट हो चुकी हैं। यहाँ ये देख सकते हैं आप, ये वाली शेप इस तरीके की आएगी। यहाँ एक फंदे से शुरू होते हुए ये बीस इक्कीस फंदे हो जाएंगे और जाली हमारी हो गई है ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस। बीस जाली ये कंप्लीट हो चुकी हैं। अगर हमें और एक्स्ट्रा फंदे करने हैं तो हम यहाँ भी जाली बनाएंगे, लेकिन अब हमें इतनी ही जाली चाहिए। तो ये वाली सिलाई जो हम लेकर जा रहे हैं, देखिए ये जाली का फंदा आ गया, यहाँ हमें कोई भी जाली नहीं बनानी है। इसी तरह से हम इसको बुन लेंगे जाली वाले फंदे भी। ये देखिए इस तरह से हम इसकी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए ये मैंने सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ से हमें आधे आधे फंदे बुनने हैं, बीच तक हम बुन के लाएंगे। यहाँ से मोस्टली हम ये देखिए यहाँ वाला पार्ट ये पूरा करके और ये वाली जो सिलाइयाँ मैंने चार की हैं ये हम नहीं करते हैं इस कलर से, इसी कलर से जो हमारा फर्स्ट कलर है उसी कलर से आप ये सारी सिलाइयाँ बुन लें। यानी कि यहाँ से जो मैं दूसरा कलर लगा रही हूँ ये मैं इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि मेरे पास ये वाला कलर थोड़ा कम है, इसलिए मैंने चार सिलाई इसमें यहाँ येलो की कर दी। अगर आपके पास पूरा है तो आप जो मैं यहाँ दूसरा कलर लगा रही हूँ ये ना लगा के आप एक ही कलर से आप बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास ज़्यादा कम है कलर तो ये जैसे मैंने चार सिलाई करी, फिर आप दो सिलाई इस कलर की से करके और फिर से चार सिलाई येलो की कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। मेरे पास ये कलर कम है पर्पल कलर का, तो मैं यहाँ पर चार सिलाई येलो कलर की बना दे रही हूँ इसमें। आप चाहें तो पर्पल कलर से ही ये वाली सिलाइयाँ बुन सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आके येलो कलर को हम बंद कर देते हैं और एक ही कलर से बुनते हैं। लेकिन अभी मैंने चार सिलाई और इसी कलर से बुननी है। बिल्कुल बीच तक हमें इसे लेके जाना है। आधे आधे फंदे हमें इसके बुनने हैं, आधे अलग बुनेंगे आधे अलग बुनेंगे, लेकिन सेम तरीके से बुनेंगे बिल्कुल। अगर हमने इधर चार सिलाई है इस कलर से दी है येलो कलर की, तो दूसरी साइड भी हमें चार सिलाई येलो कलर से बनानी है। देखिए ये हमारे आधे आधे हो गए, जो बीच के दो फंदे थे एक इधर आ गया एक इधर आ गया। यहाँ से ही हम इसको वापस कर लेंगे। आप चाहें तो दूसरी सिलाई ले लें या इसी सिलाई से बना लें, और ये हम ऐसे ही बुनेंगे। अब हमें इसमें कोई भी फंदा घटाना नहीं है, कोई भी फंदा बढ़ाना नहीं है, और ये हमें चौदह सिलाई बुननी है।
जिसकी हमारी पहली सिलाई हो चुकी है, दूसरी सिलाई मैं अभी कर रही हूँ। इसकी हम चार सिलाई ऐसे ही कर लेंगे यहाँ तक के फंदों में बुनते हुए। ये देखिए चार सिलाई मैंने ये इस कलर से बना ली है। अभी हम यही वाले फंदे बुन रहे हैं, इधर वाले फंदे हम अभी नहीं बुन रहे हैं। तो अब हम ये वाला धागा काट देंगे, इसकी ज़रूरत नहीं है हमें। सिर्फ इसी धागे से अब चार सिलाई हो चुकी हैं, चौदह सिलाई मैंने इसमें बनानी है। तो अभी हमें छः सिलाई, ये चार सिलाई हो चुकी हैं, दस सिलाई अभी हमें इस वाले कलर से बनानी है। दस सिलाई या नौ सिलाई इसमें हमें इस कलर से बना लेंगे। और फिर हम यहाँ से जब हमारा ये वाला पार्ट पूरा हो जाएगा तो यहाँ पर येलो कलर लगाएंगे हम और चार सिलाई येलो कलर से बुनेंगे। और उसके बाद की फिर ये जितनी सिलाइयाँ हम इधर ये वाले कलर से बुन रहे हैं उतनी ही सिलाइयाँ इधर बुनेंगे, लेकिन पहले हम चार चार सिलाई येलो कलर से बुनेंगे। और यहाँ देखेंगे आप कि मैंने जो ये डिज़ाइन वाले मैं बिना बुने फंदे ले रही थी, यहाँ इस वाली सिलाई में मैंने नहीं लिए हैं, क्योंकि ये मुझे अलग दिखाना है कि ये हमारा उंगलियों वाला पार्ट है यहाँ से, इसलिए मैंने इसमें ये बिना बुना फंदा नहीं लिया है। अगर आप ये डिज़ाइन यहाँ तक रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर भी सेम तरीके से बुन सकते हैं इसको। मैंने यहाँ इसको अलग रखा है तो ये इस तरह से दिखेगा, लेकिन अगर आप यहाँ पर भी बिना बुना फंदा ले लेंगे इस जगह के जैसे, तो यहाँ पर भी ये डिज़ाइन इस तरह से आ जाएगा। तो हम पहले दस सिलाई में इसकी इधर कर लूँगी और उसके बाद ये वाले पार्ट बुनूंगी, चार सिलाई येलो की करूँगी और फिर नौ सिलाई या दस सिलाई मैं ये वाले कलर से करूँगी। ये देखिए ये दोनों तरफ से हमने बिल्कुल एक जैसा बुन लिया है, इधर से भी और इधर से भी। यहाँ पर हमने ये अलग से धागा लगाया, चार चार सिलाई हमने ये येलो कलर से बुनी क्योंकि ये धागा कम था हमारा। तो ये वाला पार्ट भी आप इसी कलर से बुन सकते हैं अगर आपके पास ये ऊन काफ़ी है ये वाले कलर की। और अगर आपके पास और कम ऊन है तो आप इसको भी यहाँ पर एक लाइन दे के पर्पल कलर के और यहाँ से फिर ये दो लाइन येलो की कर सकते हैं। तो आप इस तरह से अपने हिसाब से कर सकते हैं, इससे इसके साइज़ पे या बुनाई पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसकी मैंने सात लाइन बनाई है यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच छः सात। अगर आपको ये अनकंफर्टेबल हो यहाँ से ये वाली जगह पहनने में तो आप इसकी दो सिलाई या चार सिलाई, अगर ज़्यादा टाइट हो रहा है तो आप चार सिलाई और अगर कम टाइट हो रहा है तो दो सिलाई आप इसकी और एक्स्ट्रा बुन सकते हैं, यानी कि ये आठ या नौ लाइन भी आप इसकी कर सकते हैं अपने कंफर्ट के हिसाब से। मैंने इसमें सात ही लाइन ली है। अब हमें ये बंद कर देने हैं, दोनों साइड के फंदे हम बंद कर देंगे।
बंद हमें करने हैं ये, बिल्कुल ढीले ढीले हम इनको बंद करेंगे। इसको हमें खींच के टाइटली बंद नहीं करना है। दो दो फंदे साथ में लेंगे और बिल्कुल ढीले ढीले बंद करेंगे कि हमारा ये वाला जो पार्ट है, अगर हम ये टाइट कर देंगे तो हमारी ये वाली जगह खिंच जाएगी और इसका साइज़ गड़बड़ हो जाएगा और ये बार बार इस तरह से पैर से निकलता रहेगा। अगर हम ये लूज़ रखेंगे तो ये पैर में पूरी फिटिंग आएगी और ये पैर में से नहीं निकलेगा। कई बार मेरे पास ये आते हैं कमेंट्स कि हमारे पैर में से ये यहाँ से नीचे आ जाता है, तो वो इसी वजह से आता है कि हम ये वाले जो फंदे बंद करते हैं ये हम टाइट कर देते हैं। तो अगर किसी का ऐसा हो रहा है कोई और सॉक्स भी, तो आप ये वाला जो सिलाई है और जो हमने ये बंद किया है वो उधेड़ के उसको दोबारा से बुन लें तो वो ठीक हो जाएगा। तो हमें ये ध्यान रखना है कि हमें ये वाले फंदे टाइट बंद नहीं करने हैं। इस तरह से दो दो फंदे लेते हुए हम इनको बंद कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल ढीला ढीला मैंने ये बंद किया है, इधर से भी और इधर से भी सारे फंदे हम ये बंद कर लेंगे। ये देखिए अभी ये दोनों साइड से हमने ये इसे ढीला ढीला बंद कर लिया है। ये यहाँ से भी हमने बिल्कुल ढीला बंद किया है इसे। अब हम करेंगे इसकी सिलाई। इस तरह से हम इसको पकड़ेंगे और यहाँ से हम इसको सिलते हुए लाएंगे इधर तक। पहले हम ये वाला पार्ट सिल लेते हैं। यहाँ, यहाँ से यहाँ तक हम इसको येलो कलर के धागे से सिलेंगे, इस कलर से, और जो ये वाली जगहें हैं वो हम इस धागे से और इस धागे से सिलेंगे। जो हमने ये धागे छोड़ रखे हैं ये इसीलिए कि यहाँ का यहाँ की सिलाई हम इस कलर से करेंगे और यहाँ से यहाँ तक की सिलाई हम इस कलर से करेंगे, क्योंकि ये सीधी तरफ से दिखेगा नहीं अगर हम उसी कलर से करेंगे। अगर हम इसको पर्पल कलर से ही सिल देंगे तो वो कलर हमारा दिखाई देगा। इस तरह से हम इसकी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। पहले हम ये सिलेंगे, फिर हम यहाँ का पार्ट सिलेंगे और फिर यहाँ से सिलते हुए इधर तक लेकर आएंगे। ये देखिए ये यहाँ से हमने सिलते हुए जिस कलर का धागा है उसी कलर से सिलते हुए जहाँ से बुनाई करी है ये हमने यहाँ तक सिल लिया है। इसको हमें रखना है जितना हमारा ये हल्का सा खींच के देखेंगे जितना ये है उतना ही हमें यहाँ छोड़ना है सिलाई से। देखिए ये हमने छोड़ दिया। अब हम इसको यहाँ से पकड़ लेंगे और इस तरह से इसकी सिलाई करेंगे, यहाँ से यहाँ तक और ये यहाँ से यहाँ तक। ये वाली सिलाई हमने ऐसे लेके यहाँ तक कर देनी है।
हम इधर की सिलाई इसी धागे से कर लेते हैं। ये देखिए ये सिल गया। इधर से भी हम इसको इसी तरीके से सिल लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये सिलने के बाद इस तरह से आएगी। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गए होंगे। दोनों पैर इसके एक जैसे बनेंगे, इसमें लेफ्ट राइट नहीं होगा। पहनते टाइम भी आपको ये ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है कि कौन सा लेफ्ट है कौन सा राइट है। तो आपको ये इसी तरह से दोनों एक जैसे ही बनाने हैं। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.